हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel hp tales। मैं हूं एडवोकेट हर्षप्रीत कौर और आज हम बात करेंगे लॉ के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे, जो कि है Maintenance of Parents। Maintenance maintenance सुनते ही आपके दिमाग में सबसे पहले क्या इमेजेस
पैसा ही पैसा होगा।
आती है? पैसे, वाइफ, डाइवोर्स, वाइफ का अपने हस्बैंड को लूटना, राइट? और आप गलत नहीं हो, एक्चुअली में ये सब चीज़ें भी होती है और हमें दिखाया भी यही जाता है कि वाइफ ने हस्बैंड से इतने पैसे लिए, इस एक्टर ने अपनी वाइफ को इतने पैसे दिए, समंथा ने इतने पैसे होने के बाद भी नहीं लिया, राइट? तो हमें दिखाया यही गया, इसलिए हमें लगता है कि मेंटेनेंस जो है वो वाइफ और हस्बैंड का ही मैटर है। और अब आजकल ये भी चल रहा है कि हस्बैंड भी वाइफ से अपना मेंटेनेंस ले सकता है, जो कि है भी, ले सकते हैं depending upon conditions and terms जो भी है। लेकिन यहाँ पे इन सारी चीज़ों में एक पर्सन जो है वो हमेशा निगलेक्ट हो जाता है, जो कि है हमारे पेरेंट्स। लेकिन अगर आप ध्यान दो तो सेक्शन 125 ऑफ सीआरपीसी जो कि मेंटेनेंस को कवर करता है, उसकी हेडिंग में ही लिखा है order for maintenance for wife, children and parents. लेकिन अक्सर ये वाइफ हस्बैंड की लड़ाई में पेरेंट्स जो है वो निगलेक्ट हो जाते हैं। तो हम आज ध्यान देंगे कि पेरेंट्स कब कब और कहाँ से मेंटेनेंस ले सकते हैं और क्या ऐसे स्पेशल प्रोविजंस बनाए गए हैं पेरेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब जो मेंटेनेंस है, अगर आप सोच रहे हो कि ये सिर्फ एक सन का बर्डन है तो ये गलत है। एक डॉटर पे भी उतना ही एप्लीकेबल होता है जितना एक सन पे हो, चाहे वो एक मैरिड डॉटर ही क्यों ना हो। अगर वो मैरिड डॉटर है और पेरेंट्स जो है वो केपेबल नहीं है अर्न करने के और उस पर डिपेंडेंट थे, तो मैरिड डॉटर की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी यही है कि वो उनको एक मेंटेनेंस प्रोवाइड करे। तो बेसिकली पेरेंट्स के पास तीन एक्ट में राइट्स दिए गए हैं मेंटेनेंस क्लेम करने के लिए, चाहे वो पर्सनल लॉ हो, चाहे वो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर हो, या चाहे वो एक स्पेशल एक्ट बना हो। मतलब पेरेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एक स्पेशल एक्ट ही बनाया गया था जिसे हम कहते हैं Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizen Act 2007। तो ये तीन एक्ट बेसिकली पेरेंट्स के लिए बनाए गए हैं कि वो इन एक्ट्स में किसी में भी जाके मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हैं। पर ऑब्वियसली उसके भी कुछ कंडीशंस तो ज़रूर है। सबसे पहला जो कंडीशन है वो है, आप जो है वो मेंटेनेंस किसी अडल्ट चाइल्ड से ही ले सकते हो। ऑब्वियसली ये बहुत ही जेन्युइन कंडीशन है कि आप माइनर से मेंटेनेंस क्लेम नहीं कर सकते, राइट? ऑब्वियसली अगर आपने ध्यान दिया होगा तो मेरे पिछले वीडियो में जहाँ पे मैंने माइनर के ऊपर बात करी थी कि माइनर कभी भी किसी भी चीज़ के ऊपर लाइबल नहीं किया जा सकता, तो वैसे ही मेंटेनेंस के लिए तो वैसे ही नहीं किया जा सकता, राइट? इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप माइनर पे नहीं डाल सकते।
लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि अगर आप अडल्ट हो गए, मतलब आप 18 प्लस के पार होते ही आप अपने पेरेंट्स को मेंटेन करना स्टार्ट कर दो? जी नहीं। अडल्ट होने के बाद भी आपसे तभी मेंटेनेंस लिया जाएगा जब आप केपेबल होगे कि आप अर्न कर सको, ठीक है, तभी आप किसी और से मेंटेनेंस ले सकते हो। अगर आप खुद को ही नहीं सपोर्ट कर पा रहे तो आप दूसरों को कैसे सपोर्ट करोगे, ठीक है। तो ये बहुत ही एक जेन्युइन कंडीशन है और सबसे इम्पॉर्टेंट कंडीशन है किसी से मेंटेनेंस क्लेम करने के लिए, राइट। लेकिन यहाँ पे ये जो कंडीशन है ये बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो की जाती है बाय कोर्ट्स। मतलब आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग नहीं सकते, क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि अडल्ट जो है वो क्या करते हैं, वो बहुत सारी टेक्निक्स लगाते हैं कि क्या-क्या चीज़ों की वजह से हम मेंटेनेंस अवॉइड कर सके, कैसे हम अपनी वाइफ को, पेरेंट्स को, चिल्ड्रन को अवॉइड करके मेंटेनेंस ना देना पड़े। तो क्या करते थे वो कि वो अनएम्प्लॉयड हो जाते थे कि और वो कोर्ट को जाकर कहते थे कि जज साहब मैं तो अनएम्प्लॉयड हूँ, मेरे पास खुद के पास पैसे नहीं है, मैं इनको कैसे मेंटेनेंस दूँ, मैं मेंटेनेंस नहीं दूंगा। और बाद में जब ये मैटर सॉर्ट आउट हो जाता था तो फिर वो जाके फिर से एम्प्लॉयमेंट हो जाते थे। तो ये सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए ये जो लॉ है वो बहुत स्ट्रिक्ट सेंस में फॉलो किया जाता है। और अगर आप केपेबल हो अर्न करने के लिए और आप अनएम्प्लॉयड हो तो भी आपको मेंटेनेंस देना पड़ेगा, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से ऐसे भाग नहीं सकते। जो दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन यहाँ पे दी गई है वो है कि जो पेरेंट्स है वो अनेबल हो मेंटेन करने के लिए अपने आप को, मतलब उनके पास कोई अर्निंग का सोर्स ना हो और वो आप पे पूरी तरीके से डिपेंडेंट हो। मतलब ऐसा नहीं है कि पेरेंट्स के नाम पे एक बिजनेस है, वहाँ से पैसे आ रहे हो फिर भी आपसे वो मेंटेनेंस ले रहे हैं, या पेरेंट्स जो है वो उनके पास सोर्स ऑफ इनकम है उसके बाद भी आपसे वो मेंटेनेंस क्लेम कर रहे हो। तो जो पेरेंट्स है वो अनेबल हो अपने आप को मेंटेन करने के लिए और आप पे पूरे तरीके से डिपेंडेंट हो, तभी वो आपसे मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हैं। और हमारा तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ऐसा होने के बाद भी, मतलब उनका आप पे डिपेंडेंट होने के बाद भी आप उनको निगलेक्ट कर रहे हो या अबंडन कर रहे हो या रिफ्यूज़ कर रहे हो कि आप उनको मेंटेन नहीं करोगे। और जो ये रिफ्यूज़ल है, चाहे तो वो डायरेक्ट है, आप उनको डायरेक्टली बोल रहे हो कि भाई मैं तो आपको मेंटेन नहीं कर सकता, आप चल जाओ, आप मेरे घर से चल जाओ। जैसे मूवीज़ में देखते हो आप कि निकाल देते हैं पेरेंट्स को घर से कि अब तो आप नहीं रह सकते, हम पे बोझ मत बनो, ये सब सारी चीज़ें, राइट। या फिर आपके बिहेवियर और कंडक्ट से पता चल रहा है कि आपका कोई इंटेंशन नहीं है अपने पेरेंट्स को मेंटेन करने का और वो सही से अपनी लाइफ, नॉर्मल लाइफ नहीं जी पा रहे। तो ये दो चीज़ें अगर है तो भी वो आपसे मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हैं। अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो कि है क्वांटम ऑफ मेंटेनेंस। तो क्वांटम ऑफ मेंटेनेंस पहले तो फिक्स था, जैसे सेक्शन 125 सीआरपीसी में 500 पर मंथ तक की लिमिट दी गई थी और एक्ट में 10,000 तक की लिमिट दी गई थी, पर अब ये दोनों लिमिट्स हटा दी गई हैं। अब ये कोर्ट के ऊपर है कि वो सर्कमस्टांसेस और कंडीशंस देख के आपको अपनी अपनी अमाउंट्स बताएं और कोई फिक्स्ड अमाउंट नहीं दी रखी है अब।
सबसे पहले हम देख लेते हैं पर्सनल लॉ। तो पर्सनल लॉ क्या होते हैं? पर्सनल लॉ बेसिकली ऐसे लॉ होते हैं जो एज अ रिलीजन हम पे अप्लाई होते हैं। आप जिस रिलीजन को फॉलो करते हो वो रिलीजियस एक्ट आप पे लगता है। जैसे अगर आप हिंदू हो तो हिंदू अडॉप्शन एक्ट लग रहा है, अगर आप मुस्लिम हो तो मुस्लिम लॉ लग रहा है। तो इनके अलग अलग मेंटेनेंस के प्रोविजन है। लेकिन अगर आप पे Christian and Parsi law applicable है तो उनके पर्सनल लॉ पे मेंटेनेंस के लिए प्रोविजन नहीं है, इसलिए उनको जो है वो सीआरपीसी या स्पेशल एक्ट के अंदर ही मेंटेनेंस मिलेगा। कहते हैं सेक्शन 125 ऑफ सीआरपीसी, जिसके अकॉर्डिंग अगर कोई पर्सन जिसके पास सफिशिएंट मीन्स है उसके बाद भी अगर वो रिफ्यूज़ कर रहा है या निगलेक्ट कर रहा है अपने पेरेंट्स को, मतलब अपने फादर को या अपने मदर को मेंटेनेंस देने के लिए, तो कोर्ट जो है वो ऑर्डर करेगी उनको मंथली अलाउंसेस के लिए, जिसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ अभी लिखा है बट वो हट चुका है, जैसे हमने पहले बात करी थी कि वो हट चुका है। तो अब कोर्ट अपने हिसाब से कंडीशंस देख के उस पर मेंटेनेंस लगाएगा जितना बनता है, ठीक है। प्रोवाइडेड अगर वो ऐसा नहीं कर रहा है, अगर कोर्ट के ऑर्डर के बाद भी अगर वो नहीं कर रहा है, तो कोर्ट चाहे तो उस पर वारंट इशू कर सकती है up to one month of imprisonment या फ़ाइन दे सकती है जब तक वो पेमेंट ना करे। ये हम एप्लीकेशन लगाते हैं सेक्शन 125 में ही to judicial magistrate of first class और फिर अकॉर्डिंगली केस डिसाइड होता है। ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता है क्योंकि ये नॉर्मल कोर्ट में चलता है और क्योंकि कोर्ट के पास काफ़ी और केसेस के भी बर्डन होते हैं, तो ये थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस उसमें हो जाता है। और इसी को ध्यान रखते हुए एक स्पेशल एक्ट बनाया गया है, Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizen Act 2007, जिसमें ना ही सिर्फ पेरेंट्स इंक्लूड होते हैं बट ग्रैंड पेरेंट्स जो कि पेटर्नल एंड मैटरनल दोनों साइड से होंगे, मतलब अपने पापा के साइड के भी होंगे और मदर साइड के भी होंगे। और उसके अलावा ऐसे सीनियर सिटीजन्स जिनकी एज सिक्सटी इयर्स या उससे अबव है और जिनके खुद के बच्चे नहीं हैं, वो भी इंक्लूड होंगे और वो लेंगे मेंटेनेंस अपने रिलेटिव से। तो यहाँ पे रिलेटिव मतलब ये होगा कि अगर आप उस सीनियर सिटीज़न के किसी प्रॉपर्टी के पोजीशन पे ऑलरेडी हो या फिर आप उनके लीगल हेयर्स बन जाओगे उनके डेथ के बाद और उनके जो भी प्रॉपर्टी और सब कुछ है वो उनका इनहेरिटेंस आपको आएगा, तो आप उनके रिलेटिव बन जाओगे। तो ऐसे केसेस में सीनियर सिटीज़न आपसे मेंटेनेंस ले सकते हैं। का जो एप्लीकेशन वो सेक्शन फोर एंड फाइव में लगता है अंडर ट्रिब्यूनल। अब ट्रिब्यूनल का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे कि ये एक नॉर्मल कोर्ट में नहीं लग रहा है, इसके लिए अलग से ट्रिब्यूनल बनाई गई है, जिसका सिंपल सा मतलब ये हुआ कि आपको टाइम बहुत बचेगा, राइट। और इनफैक्ट अगर आप देखो तो यहाँ पे एक प्रोविज़न भी दिया गया है जहाँ पे लिखा गया है कि 90 डेज़ में आप ट्राई करोगे कि पूरी की पूरी प्रोसीडिंग्स ओवर हो जाए, और अगर आपकी 90 डेज़ में ओवर नहीं होती तो 30 डेज़ का एक्सटेंशन भी मिल जाता है। तो मतलब इन शॉर्ट मतलब ये हुआ कि काफ़ी टाइम आपका बच जाएगा इन प्रोसीडिंग्स में। और उसके बाद फिर ट्रिब्यूनल डिसाइड करेगा कि आपको कितने अलाउंस मिलेंगे। पहले इसमें टेन थाउजेंड तक का था, लेकिन अब ये हट चुका है, जैसे कि हमने पहले बात करी है, तो ट्रिब्यूनल डिसाइड करेगी कि कितना मेंटेनेंस देना है। लेकिन अगर यहाँ पे आपने वॉयलेट किया तो यहाँ पे आपको इम्प्रिजमेंट थ्री मंथ्स तक की मिल सकती है, फाइव थाउजेंड तक का फ़ाइन मिल सकता है या दोनों ही मिल सकता है। तो इन केस आपको अगर मेंटेनेंस मिल रहा है तो आप दोनों केस में ही, चाहे वो सीआरपीसी में हो चाहे वो स्पेशल एक्ट में हो, आपको करना चाहिए, अदरवाइज़ आप पे फाइन्स एंड जेल के प्रोविजंस अप्लाई हो जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक और Interesting बात मैं अगर आपको बताऊँ तो पार्लियामेंट में एक बिल इंट्रोड्यूस हुआ है इसी एक्ट से रिलेटेड, जो कि है Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizen Amendment Bill 2018, जिसके अंदर थोड़े बहुत चेंजेस करे गए हैं, अमेंडमेंट्स लाए गए हैं पुराने प्रोविजंस के you know obsolete होते हुए देख के। जैसे यहाँ पे चिल्ड्रन का स्कोप इंक्रीज़ किया गया है, ये ना ही सिर्फ नॉर्मल सन एंड डॉटर पे एप्लीकेबल है, बट ये daughter in law son in law पे भी एप्लीकेबल हो रहा है। फ़ाइन का you know limit increase करा जा रहा है, सिक्स मंथ्स तक की जेल हो सकती है और टेन थाउजेंड तक का फ़ाइन लग सकता है आप पे। और डिस्टेंट रिलेटिव्स को और रिस्पॉन्सिबल बनाया जा रहा है मेंटेनेंस देने के लिए। जैसे पहले क्या है, यहाँ पे रिलेटिव्स वगैरह इतने नहीं इन्वॉल्व थे, जैसे सिर्फ सन और डॉटर पे ही एप्लीकेबल होता था, और सीनियर सिटीज़न के केस में भी रिलेटिव्स में एक लिमिट सेट करी गई थी, तो उसको भी थोड़ा ध्यान देते हुए थोड़ा डिस्टेंट रिलेटिव को भी रिस्पॉन्सिबल बनाने की बात हो रही है। तो बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं उसमें। तो क्या लगता है आपको, ये बिल पास होना चाहिए कि नहीं? तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। और सेक्शन 125 जो है उस पर काफ़ी डिटेल्ड you know बातें हो सकती है कि हस्बैंड वाइफ के केस में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, तो उस पर हम किसी और दिन एक डिटेल वीडियो पे बात करेंगे। और अभी तक के लिए यही था, तो thank you so much for watching and please share among your friends.